होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरी ग्रहन की स्तिती बनती है सुमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरी ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरी ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है दिश्टर से पहले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरे ग्रहन है हलां कि भारत में इस सूरी ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो त्साचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरी ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देस हैं किनकिन देसों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूर्य ग्रहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नोब ज़तर बारा में ज़तके और ग्यारा वजतर सटावल में तक कर समय इस समय रहेगा देहरता लिए बाहा के देशों अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून चाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विश्टर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहं के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरे ग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरे ग्राण है हालां कि भारत में सूरे ग्राण का कोई असर नहीं होगा जो साचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरे ग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरे ग्राण का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल हैं। पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है। सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड। चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है। और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है। रिष्टा से पहले समय जाल लेंगे कि भारतिये परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके तक कर समय है। अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दौरान सूरे चन्दरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चन्दरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चन्दरमा की पून चाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आट अपरेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात ग्यारा बचकर सेंतालिस मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में सूरिग्रहन को लिकर alert भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है रिस्तर से पढले पर समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके तक और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहे दाफ का लिए वाहा के देशो अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात नौ बज कर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बज कर बाइस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात ग्यारा बज कर सेंतालिस मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नौबज पर बारा में से जब के और ग्यारा वर्च के सटाल में तक कर समय है इस समय रहेगा देहन का लिए बाहा के में देश्टा से जाता है और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दवरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरिग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चोवन साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाईस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेंड की अफ़दी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात यह है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जायेगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है दिस्ता से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके तब के और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेदा रहता लिखी ये बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दारान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दारान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 खल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है चववन साल बाद पून सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है आईए इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवदी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के देशों म अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चौवन साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रैल को रात शूर्य 9 बचकर 11 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेहन का मद्ध समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवदी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है सूरी ग्रहन दिखने वाला है सूरी ग्रैन को लिकर अलर्ड भी जारी किया गया है हवाया टायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रैन के Orang स्कूल बन रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दारान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दारान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चाहा सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशो में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश Shownil है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलरट भी जारी किया गया है हौए य अतायात और एइरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विश्टर बारा में उसके और वियारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेदा बहर का लिखिए पाहा क असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जा बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ बारागी उसके और ग्यारा वज़त सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देश देश्टा सकाम मतव अन्मम आम बनाना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दाराण सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी पचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रहन होने वाला है वाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून ज्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि 8 तारी को 54 साल बाद होने आ रहा है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में अब कुछ रासियों है तो रासियों पर उसका असर जाता है, जीसे कि बच्चित आसियों है, ग्रेंट तरो रासियों पर इसका विसी तरय रहेगा देखने को दुछ दसst ना चाहिए कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है हलां कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है चोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि आप सारी और चावं साल को रहा रहा है स靡़ी ग्राहन और सूरी ग्रेहन चब और शूरी Help जब होता है तो सटा नहीं पोता है कि जब राहू की स्रमपूर दिश्टी चूरी पर होती है जो सूरी मान जब ही होता है तिसके 12 एक हमनते पहले सूरी प्राग मोजाता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है दिस्ता से परले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके तके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है। चोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है। 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा। ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य گ्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विस्तर बारा में उसके और वियारा विस्तर सटाओं में तक कर समय इस समय रहेज़त लहन का लिखिए पाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पून सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुरी जानते हैं कि आठ तारिक को 54 साल बाद होने जा रहा है सूरी ग्रेंड और सूरी ग्रेंड जब होता है तो सभी प्रारम हो जाता है। जिन देशों में सूरी ग्रेंड दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूरी ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे। जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है। सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है। और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विज पर बाराइब में शुटके और ग्यारा विश्टक सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के फिलाल प्रफपर कोई स्रु तक का अईसा कोई ठवाव नहीं है तकि कुछ राशियां है अगर सूर्य ग्रहंड है पर इसका असर जाता है जिसके क्र्शिद अगर पर इसका विषय असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बंती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा विश्कर सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के द अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू यह दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरी ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि सूरे ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा अमेरिका मैक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सोमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवरात से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है देशता से पहले एक समय जाल लेंगी अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आईएस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं। इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा। ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रहन का मध्य समें रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा। सूर्य ग्रहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुरी जानते हैं कि आठ तारीकों 54 साल बाद उने आ रहा है सूरी ग्रहन और सूरी ग्रहन जब होता है तो सभी ग्रहन जब होता है कि जब राहू की स्रमपूर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रहन होता है। जिन देशों में सूरेग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, मैक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरेग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरेग्रेंड की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरेग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरेग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरेग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरेग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्राथ में नोब बाराग में उसके और ग्याराग में तक कर समय इस रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में फिनाल भार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्राइन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्राइन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्राइन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा। ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पून सूर्य ग्रेन होगा। सूरे ग्रेंड की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हालाकि सबसे बड़ी बात यह है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासलों के मुदाबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चाहा जाता है तब पूर सूरी ग्रहन की स्तिती बनती है सुमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरी ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरी ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरी ग्रहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरी ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन राशियों पर भी इसका असर है प्रिस्ता से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराव में उसके तक कर समय इस समय रहेज़त रहता लिखी ये बाहा के देशों में नेगा फिनाल भा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू लेकिन जो त्षचारियों के मताबिक राश्यों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूर्ग ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रैन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले हम समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नोबस्तर बारा में से तब के और ग्यारा विश्टर 17 में तक कर समय है इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेहम दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेहन होगा सूर्य ग्रेहन की अबदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है दिश्टा से परले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगोल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्ध समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पू chirping सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफदी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चहा सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है दिस्ता से पहले एक समय जाल लेंगी कि भारतिये परंपरा के दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरे ग्रेहन है और 54 साल बाद यह पूर्ण सूरे ग्रेहन है हालां कि भारत में इस सूरी ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो तसाचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरी ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरी ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि सूरे ग्रेन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विस्तर बाराई में उसके और वियारा विस्तर सताओं में तक कर समय इस वह रहता लेहर का लिखिए पाहा के द असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जा बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अफदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हालाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है निस्ता से पर्ले पर समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नों वज़ बाराइब शुट पर बाराइब शुट अब कर दो कि यारा वज़ तक सटाव में तक कर समय इस समय रहेगा जाता है कि सूरेग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरिग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुषचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते है इस दोरान सूरिग्रहन प्रिथवी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरिग का प्रिथवी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रिथवी पर पड़ेगा सूरिग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चोवन साल बाद अदबुद सूरिग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विस्तर बाराग में उसके और ग्यारा विस्तर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अबदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी, शासलों के मुताबिक चहां सूरिग्रहन लगता है, वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है, उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे, जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है, तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा, 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन, चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन, मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पहले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके तके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेदा रहता लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा। ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा। सूरे ग्रेंट की अवदी पांच गंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंट का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में से जब के और ग्यारा वज़तर 17 में तक कर समय इस समय रहें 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 का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहान के दौरान सोना नहीं चाहिए और यातरा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जयता है Bureau Report News 18 55 साल बाद ये पूर्ड सूऱ्ब्रहन है नॏ प्वाला कि भारत में इस सूर्वड़ान का पूरिया असर नहीं होगा ज्यूटर callerो की माने दो कई रासिओं पर इसार impact करता है वही दूसरी तरफ महते हैं इस सोरelf कर्फोनार संट 2 चली कार आत चली पचिल लिएं لي इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इसका समापन रात दो बज़ कर बाइस मिनट पर होगा। जहां सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरिग्रहन की स्थिती बनती है। सुमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरिग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरिग्रहन। चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरिग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरिग्रहन लगने जा रहा है। अमुमन माना जाता है कि सूरिग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यत्रा करने से भी बचना चाहिए। शास्त्रों में सूरिग्रहन के बाद गंगा जल से नाने को कहा जाता है। बिरो रिपोर्ट न्यूजटीन कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बात पून सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चाहा सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्तर से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विस्तर बाराई में उसके और ग्यारा विस्तर सक्ताओं में तक कर समय इस समय रहेज़त लहन का लिखी ये पा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पून सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुभी जानते हैं कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूर्य ग्रेंड और सूर्य ग्रेंड जब होता है तो सभी होता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूर्य ग्रेंड होता है। सूरेगरहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है देश्ता से पहले एक समय जाल लेंगे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है आये इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं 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 अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और ग्रहन के दोरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चन्दरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चन्दरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चन्दरमा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है प्रभाव दिश्टी सूरे ग्रेहन कि आँस गरिते हैं सूरेगरहन जब ही भी नियुक्त है पहले सूतक के चुटक प्रारम हो जाता है सूतक मात यह होता कि सूतक में कोई आसा काम लो मत करें जो कह लुँए चनी से साथ्रेय परमपरास यह लग tua जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है, उनमें कैनिडा, अमैरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्थितीब बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराथ से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है की असी के ढूरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए कि राइन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए कि शास्त्रों में सूर्य में के बाद गंगा जल्से नाने को कहा जाता है यि रिपांट नियुज ए्टीन कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पून सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात्मेनों विश्टर बारा में शुक्त के और ज्यारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखि अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी पांच खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारिक को 54 साल बाद हुने आ रहा है सूर्य ग्रेंड और सूर्य ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है। उन में कैनेड़ा, अमेरिका, माकसिको जैसे देश शामिल हैं। अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाया टैयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराथ से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है विरो रिपॉर्ट न्यूज कल साल का पहला सूरिग्रहण होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहण होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारीकों 54 साल बाद होने आ रहा है सूरे ग्रेंड और सूरे ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेड़, अमेरिका, माक्सीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बन रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अ झुलत बनती हम चाहता पहले लगेई और आस्डा है यो practically के उस्यूरे को देखने से बचना चाहिए शास्ट्रों सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है विरो रिपॉर्ट ुस एटीन कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है हाला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है कि अदे कि आठ तारीक को चव्वन साल बाद कोने यह यारह है औरस पता है तो सफिक बदा है कि जब रौडों की Chobrobrodr द्रिष्टी हनल सूरी पर बुटी है तो सूरी पर होता है कि सूरी ग्रेहन अधर अ जहीं पकार ह ke crumble 12 गंट पहले सूर्थक प्रादम हो जाता है। जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूर्य ग्रहन की स्तिती बनती है। और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है। तरह से पहले समय जान लेंगे कि भारतिये परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बश्कर बाराग में सब्के और ग्यारा बश्कर 17 मिट तक कर समय इस समय रहें रहें का लिखिए बाहा के देशों में रहे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए। खल साल का पहला सूरे ग्रेहन होने जा रहा है, 54 साल बाद पूर सूरे ग्रेहन होने वाला है, अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा, लेकिन जो तुशचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा, किन-किन देशों में सूरे ग्रहन देखने वाला इस दौरान सूर्य चंदरमा पर्त्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूरी ग्रहन और सूरी ग्रहन जब होता है तो सखीक मता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर उती है तो सूरी ग्रहन होता है सूरी ग्रहन अक्षर अमाऊश्वाता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बारा में ज़तके और वियारा विशतर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेदा बहर का लिखिए पाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूर्य ग्रेंड और सूर्य ग्रेंड जब होता है तो सरी ग्रेंड जब होता है। शूर्य ग्रेंड स्वर अमाश का आता है और सूर्य ग्रेंड जब होता है तो उसके 12 ग्रेंड पहले सूर्य ग्रेंड इखने वाला है उनमे कैनेड़ा अमेरिका माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है विद्रिवर्ट News18 उपषुए। और सूरे ग्रेंड के दौरां सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रेंड के दौरां सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए। शास्त्रों में सूरिग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुषचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते है इस दोरान सूरिग्रहन प्रिथवी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरिग का प्रिथवी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रिथवी पर पड़ेगा सूरिग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चववन साल बाद अदबुद सूरिग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाईस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है चेतर नवरात से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवतिनक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दौरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्षाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगोल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते है कि आठ्प आर्थ तारिखको चयूवन साल बाद होने आदा इस ह को रहने जब होताहै तो सरा और सूरिण होताया कि जब राभू की स्रंपुर दृष्टी स्थूरय kam जिन देशव में सूर्य ग्रहेंंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा अमेरिका माकसीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टर से पहले एक समय जाल लेंगी कि भारतिये परंपरा की दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है स्थी आसभी जानते हैं कि आट तारीख को चववन साल बाद 의 Found आप होँने आ रहा है और सूरी ग्रेहन जब होता है तो सभीटाय की जब रावू की स्रमपुर्थ स्कूल पर होती है तो सूरी ग्र्हन香ता है ऑभ सूरी ग्रहन जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पहले एक समय आ लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके तब के और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेदा रहता लिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है प्रित्वी सूरी और चंद्रमा एक सीदी रेखा में होते हैं जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अम prossiken जैसे देश शामिल है अमچका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है सूरे ग्रहन, मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दौरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाष पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्षाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून ज्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है स्था कि आस सुरिय ग्रेंड जब होता तो सही पूंपुर के स्थूरे पर ऊंपशु पर गेंड पूंप्र तो सूरिगरन उत्ते हैं ती मैषण होता है रोछंस स्थूरे ग्रेंड अश्ण भी होता है त इसकी बारेन कहंट धारे सूर्थ्द में जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, मैक्सीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टर से पहले एक समय जाल लेंगी कि भारतिये परंपरा की दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दॉरान सोना नहीं चाहिए सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है हाला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देस है किन किन देसों में इस सूरी ग्रहन का असर होगा, जानिए इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल हैं। पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है, तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है। सुमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है। और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है। रिष्टा से पहले समय जाल लेंगे कि भारतिये परंपरा के दूशार है। जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसमें तक और ग्यारा विसकर 17 में तक समय है। इस समय रहेगा ग्रेंड का लिफिए बाहा के देशों में नेगा खिलाल भारत पर कोई सूर्य ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए। शास्त्रों में सूर्य ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है। बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूर्य ग्रेंड होने जा रा है। इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा। ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा। इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा। सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुभी जानते हैं कि आठ तारीकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूरे ग्रेन होता है। पहले सूर्टक सूरू हो जाता है। सूर्टक मात यह होता कि सूर्टक में कोई ऐसा काम न करें जो कि 15 गई से सात्री है, परंपराश या रगू और सास्त्री दूसरी को इस ताहीं विश्ज धान रखने हैं जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिस्तर से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों मे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ, भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा, जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है प्रेशता से पहले आप समय जाल लेंगी कि भारतिये परमपरा के दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बीरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहें रहें का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन बाना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News18 कि अज़ा पहला सूरिग्रहण है और 54 साल बाद ये पूर्ड सूरिग्रहण है, हाला कि भारत में इस सूरिग्रहण का कोई असर नहीं होगा, जो त्साचारेओं की माने, तो कई रासियों पर इस सूरिग्रहण का असर हो सकता है। वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है सूरे ग्रेहन उसके सूरे नदय कोई आसा काम लगता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है रिष्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो बाराग में उसके और ग्यारा विश्का सटावल में तका समय इस समय रहें रहें का लिखिए बाहा के देशों में रह अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूरे चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफ़दी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चहा सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है इसे अंधेरा पूरी तरह सा आंधेर कि सूरे ग्रेहन ग्रेहन ऑगेी सूरे म अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नियूज 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बाराइब में तरके और ग्यारा वज़तर सताओं में तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बच कर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरी ग्रेंट की अवधी पाँच खंटे 10 मिनिट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरी ग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंट का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में उसके और ग्यारा विश्टर 17 में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के देशों में देगा अमूमन माना जाता है कि सूरे Г्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 प्रिपोर्ट में यह सूरीग्रहन है और दूसरी तरफ के जो दूसरे देस हैं किनकिन देसों में इसूरीग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्थिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोबज पर बारा में से जब के और ग्यारा वर्च के सटाओं में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा क जाता है कि Soury Grand के दौराण सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से खतना जाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बस्तर बाराग में उसके और ग्यारा विस्तर सटावल में तक कर समय इस समय रहेज़त रहन का लिखिए बाहा क अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूर्य ग्रेन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नों बज़ पर बारा में से अज़के और ग्यारा वज़कर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेदा लेहरता लिखिए पाह अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है तरह से पहले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके तके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट भारत में इस सूरी ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरी ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरी ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ पर बारा में उसके और ग्यारा वर्श्क शक्ताओं में तक कर समय इस समय रहें रहता लिखिए पाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरिग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसीलिए इस ग्रेंट का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मुदाबिक जहां सूरिग्रेंट लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विस्तर बाराग में उसके और ग्यारा विस्तर सटावल में तक कर समय इस वह रहेदा रहका लिखी ये पाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप भी जानते कि आर्फ तारिक को जोगवन साल बाद पुने आ रहा है था है शूरी ग्रेंड चब होता है था है। पर अब्राश या रखो और सास्ते दूसरी को इस ताइब रखें जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल हैं अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है, अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है, तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा, 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड, चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड, मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है इस सब्सक्राइब और पर इसका वेस्ट असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दोरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 खल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंट की अफ़दी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंट का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नौ बज़तर बारा में समय तक है और ग्यारा में सब्सक्राइब तक कर समय इस समय रहेगा द्रहें का लिखिए बाह अमूबन माना जाता है कि सूरे ग्रहाण के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहने को कहा जाता है Bureau report News 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेों की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देस है किनकिन देसों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेन की स्तिती बंती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टा सटाल में तक का समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् पेर्गान वाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुट्शा चारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिक रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, मैक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बन रहेंगे। जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं। इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तिती बनती है। सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा। चववन साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन। चेत्र नवराच से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरि ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तो रासियों पर इसका असर जाता है जिसे की ब्रश्ची रासियों पर इसका वेशियस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को राद 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन राद 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस शूर्य ग्रेन का मद्य समय राद 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है अन् Changing होगी तरह हाई तरह है अपने कंप चैंड़ में दिन आ इसे समय है अमेरीका में तो सूरी ग्रहन लेकर अलर्ड भी जारी किया गया है हवाई या तायात और एयरपोर्ट पर चेतावनि जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरां स्कूल बंन रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्थिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराथ से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दारान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दारान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है किंद किंद देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं। इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा। सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चोवन साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा। ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा। इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा। इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात ग्यारा बचकर सेंतालिस मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा। सूर्य ग्रहन की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्तर से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बाराइब में उसके और ग्यारा बज़तर सताओं में तक कर समय इस समय रहे दार्षियों का लिखिए अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुरी जानते हैं कि आठ तारिक को 54 साल बाद होने जारा है सूरी ग्रेंड और सूरी ग्रेंड जब होता है। पहले सूर्तक प्रारम हो जाता है। सूर्य ग्रेंड के दौरा इवाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है निश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ बाराइब में से तक के और ग्यारा वज़ कर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के देश अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा विश्कर 17 में तक का समय इस समय रहेदा बहर का लिखिए बाहा के दे अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्वुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ पर बाराई में से अज़के और ग्यारा विश्क शक्ताओं में तक कर समय इस समय रहेदा लेहरता लिखिए बाहर के देशों में देखा फिलाल भारत पर कोई सूर्टत का ऐसा कोई ठवाव नहीं है तकि कुछ दासियां है अगर सूर्य ग्रहन है पर असका असर जाता है जिसे की प्रश्चित आसी है करकरासी है और कुमरासी है इन ते दासियों पर इसका विश्यस असर रहेगा अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू बिलेगा लेकिन जो तुषचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के जर्गे आम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्ध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है दिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्राथ में नोबस्तर बारा में शुट अब के और ग्यारा विश्टर सताओं में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्राएंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्राएंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टा सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के द अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है चोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में उसके और ग्यारा वज़तर सक्ताव में तका समय इस समय रहेगा द्रहका लिखिए बाहा के देशों में अगरतिय पर पुई सूर्य ग्रहन के दारां सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है विरो रिपॉर्ट न्यूज 18 का माने तो ही राशियों पर इस सूरीग्रहन का असर हो सकता है भारत के जो लूजा चेल परैकन देश में इस सूरीग्रहन का असर होगा जानिए इस रिपोट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आस भी जानते हैं कि आठ तारिक को चववन साल बाद होने जा रहा है सूर्य ग्रेन और सूर्य ग्रेन जब होता है तो सभी होता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी स्कूरी पर होती है तो सूर्य ग्रेन होता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बारा में चाहिए और यारा बज़तर सक्ताव में तक कर समय है इस समय रहेदा बहर का लिखिए बाहा क असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जा बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्य सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते हैं कि आठ तारिफ को चववन साल बाद हुने या रहा है सूरी ग्रहण और सूरी ग्रहण जब होता है तो सभी होता है कि जब राहू की श्रमपुर द्रिष्टी सुरी पर होती है तो सूरी ग्रहण होता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूशार जो ही यहां पर डात्मेनों विस्टर बाराग में उसके और वियारा विस्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचार्यों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विस्तर बाराग में उसके और ग्यारा विस्तर 17 में तक का समय है इस समय रहेज़त रहका लिखी ये बाहा के द असर रहेगा देखने को मिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जात बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ पर बारा में उसके और ग्यारा वर्श्क शक्ताओं में तक कर समय इस सब्सक्राइब कर देशों में फिनाल अब कोई सूर्थ का इसा तोगाओ नहीं है लेकि कुछ दासियां है अगर सूरे ग्रेहंट है तो राश्टों पर उसका असर जाता है जिसे प्रश्क्रश दासिये है और कुम्हरासिय है इन ती दासियों पर इसका बिश्यस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दौरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरिग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेहन लगने जा रहा है कि और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विस्तर बाराई में उसके और वियारा विस्तर सटाओं में तक कर समय इस समय रहेदा बहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासरों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप भी जानते कि आठ तारिक को 54 साल बाद होने आ रहा है सूर्य ग्रेंड और सूर्य ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूर्य ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूर्य ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बन रहेंगे। जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है। सुमवर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन। चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है। अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दारान सोना नहीं चाहिए और यातरा करने से भी बचना चाहिए। ग्रहन के दोरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रहन होने वाला है अला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सर्गे आम आपको दिखाते है इस दोरां सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून ज्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके और ग्याराग में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अबदी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरीग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनीडा, अमेरिका, माक्سीको जैसे देश शामिल है अमेरीका में तो सूरीग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एर्पोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है दिस्ता से परले समय जाल लेंगे कि भारतिये परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के देशों में देगा बारतियों पर कोई सुर्टत का ऐसा कोई तरभाउ नहीं है तकि कुछ दासिया है अगर सूरे ग्रहन है तो राचिवों पर इसका असर जाता है जिसकी ब्रशी दासी है करका सी है और कुमरा सी है इन ते दासियों पर इसका वेंशिये असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है लिस्ता से परले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बारा में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के देशों में देगा फिनाल अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेन की स्थिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोबज पर बाराइब में समय तक कर समय है इस समय रहें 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 का लिखिए बाहा के देशों में देगा फिनाल अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियोरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेन की स्तितीब बनती है सूंबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराद से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ पर बाराई में से जब के और ग्यारा विश्क शक्ताओं में तक कर समय इस सब्सक्राइब कर देशों में त अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है कि नवर जहां अप्रेय आपक किंचा आढ़किंद्र पर दाष्सनाइब लगत रहा HE अमूबन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दारान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बच्Star शाहिए ग्रेंड के दारान सीधे सूरे को देखने से बच्छना चाहिए शास्त्रों में सूरिग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते है कि आठ तारीकों चववन साल बाद को नहीं आ रहा है सूरी ग्रेन और सूरी ग्रेन जब होता है तो सभी मता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर उती है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर ग्रात में नोब बाराइब में तरह के और ग्यारा वर्श्ट सटाव में तक समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के देशों में नही अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रैन के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रैन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पून सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंट की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंट का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 मिट तका समय इस समय रहेगा द्रहका लिखिए बाहा के देशों में नहीं है लेकिन कुछ दासियां है अगर सूरे ग्रहन है तो रासियों पर उसका असर जाता है जिसे की प्रश्य दासिय है परक्रासिय है और कुमरासिय है इन ते दासियों पर इसका बेशियस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है याशा कि आप सुर्य जानते की acá तारीको 54 साल बाद क negra पुण आरा है सूर्य ग्रेन रहन Чер अख सजहा है सब्षा के स्वर्भावता कि चाड़् ग्रहन की शश्रावास का तो मिए नियु को या था पहले सूर्य यजा है मात यह होता ऑट winter mid Christmas छासे नहां को और सास्टे तूसरी तुर टूसरी को, लिकार अलर्ट भी जारी किया गया है। पूर झाा जाता है। तब ूर सूरे ग्रहन की स्थिति बनती है। न सब्Let me tell you सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण चाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगोल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्थिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्राथ में नोबस्तर बाराई में समय तक है और ग्यारा विश्टर सटाओं में तक कर समय है इस समय रहेगा देहर का लिखिए अमोमन माना जाता है कि सूरे जल से नहाने को कहा जाता है बीरो रिपोर्ट न्यूज 18 जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अफदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों वज़ते बारागी शुक्त के और ग्यारा वज़ते सक्ताव में तक का समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के द अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है विरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूर्ग ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है शासलों के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दोरान सीधे सूरी को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरी ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूरी चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरी का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरी ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरी ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अबधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने आ रहा है सूरी ग्रहन और सूरी ग्रहन जब होता है तो सखीक मता है कि जब राहू की स्रंपूर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रहन होता है सूरी ग्रहन अस्वर अश्वाता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके तक है और ग्याराग में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों म कि दासियों पर इसका बेसिस को छिए जाता है । अमूबन माना जाता है कि सूर्य найти दरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करनेसे भी बचना चाहिए है ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए, शास्त्रों में सूरिग्राण के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियुरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेहन एक खगॉल यह घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्ध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्सियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले पर समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नोब बज़तर बारा बीशन दब के और जारा बज़तर सक्ताव में तक कर समय इस वह रहेदा लेहर का लिखिए झाल बाहा के देशों में थेलाल भारत बर पर कोई सूर्थम का एसा कोई भाव नहीं है तकि कुछ लासिया है अगर सूर्य ग्रेंट है तो आस्ट कर असर जाता है जिसके ब्रस्ती दासी है करकरासी है और कुमरासी है इन तरी दासियों पर इसका विशिस असर रहेगा अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दौरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सोंवार 8 अपरेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रैल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराँट से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है विरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बात पूर सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मुताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुरी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूरे ग्रेंड और सूरे ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्थितीब बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अफ़दी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते है कि आठ तारिफ को चववन साल बाद हुने आ रहा है सूर्य ग्रेन और सूर्य ग्रेन जब होता है तो सभी होता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विस्टर बाराग में उसके और वियारा विस्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा रहताल कि ये बाहा के देश दौर के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरेग्रेंट के बाद गंगाजल से नाने को कहा जाता है विरो रिपॉर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विज्टर बारागी उसके और ग्यारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए ये अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है विरो रिपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है डिक आप के आहों जानते की आज सारीं को सवंवन साल बाद मागता है और शूरीगरहन जब होता है पहले सुर्थतक प्रारण जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासियां है जे दाशियों पर भी इसका असर है रिस्टा से पहले समय जालेंगे कि भारतिय परंपरा के दुछार जो ही यहां पर डात में लोगी बाराग शी लिट तक और ग्यारा वर्शक शक्तार्व में तक का समय इस समय रहेका अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरां सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्शाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्ध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है तेस्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा विश्कर सटाल में तक का समय इस रहें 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 का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रैन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रैन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रैन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 में यूशान गूवाण वाद यह में दूसरी देश हैं किनकिन देशों में इस सूरिगहन का असर होगा जानिए इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्वुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शूर्य ग्रहन जब होता है कि यहिप में तो जो करें कराए्ट एस ने करें यह सांत्रिय परम्पराश 1 अरro जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों वज़तर बारागी उसके और ग्यारा वज़तर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के देशो लगाव नहीं है तुकि कुछ लाशियां है अगर सूर्य ग्रेहन के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रहन होने वाला है अला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरे ग्रहन देखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पढ़ेगा सूरे ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ बाराइब शुच्छ अब कर दो कि और वियारा वर्श्क सटाव में तक कर समय इस वह रहे दार्शिय अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अफदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शूर्य ग्रहण के सूर्य ग्रहण चाहँ इसकी कि अधर है सूर्य ग्रहण चाहाँ सूरि ग्रहणन 56 सालग भाद भी पहले दा है हो जाता है । कोई ऐसा काम न करें जो की क्रिया गरिंस सात्थर य्य पर Gotona जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया टायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासिया हैं जे दासियों पर भी इसका असर है लेश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बश्कर बाराइब में तरके और ग्यारा वर्श्कर सताव में तक असमय इस समय रहेगा देह लिए वाहा के देशों मे पर इसका देखने और इStra रहेगा देखने को अभी और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेह्ट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरी ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरी ग्रहन होने जा रहा है 54 साल बात कुन सूरी ग्रहन होने वाला है आलंकि भारप में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तिशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवदी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्तर से पर्ले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात मेनों बस्तर बारा में उसके और वियारा विश्तर 17 में तक का समय है इस समय रहेज़त लहें का लिखिए बाहा के देश अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्वुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हालाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सोमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है। और कि मैं साई है और यात्रा करने से बचना चाहिए। शास्त्रों में सूरिग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूरिग्रहन पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरिग का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरिग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चववन साल बाद अदबुद सूरिग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाईस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूमवर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने आ रहा है सूरी ग्रेन और सूरी ग्रेन जब होता है तो स्रहिक मता है कि जब राहू की स्रमपूर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रेन होता है सूरी ग्रेन अस्वाता है और सूरी ग्रेन जब ही होता है जिन देशों में सूरेग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरेग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके और ग्याराग में तक का समय है इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समें रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफ़दी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हालाकि सबसे बड़ी बात यह है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सोमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा चव़न साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेतर नवराच से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है उसका विश्कियस असर रहेगा देखं़े दिन अमुंन माना जाता है कि सूरे ग्रहन से भी बचना चाहिए और यात्रमट के दॉरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गमगा जल से नहाने को कहा जाता है बीडूर रिपॉट्ट debates नहीं सेल हांजर भारत के जो दूसरे देस हैं किन-किन देसों में इस सूरी गहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अब दिखेगा 5 खंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके तब के और ग्यारा विसकर सक्ताव में तका समय इस समय रहेगा रहताल कि ये बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमवर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमुममन माना जाता है कि सूर्य करने से बचना चाहिए ग्रहन के दोरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्यkim के बाद गंगा जल से नहने को कहा जाता है विरो रिपोर्ट निज्चेटीन कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अबदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुदाबिक जहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेन की स्तिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बज्टर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहल का लिखिए बाहा क अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्राहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्राहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्राहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पूर्ण चाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले आप समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़तर बाराई में उसके और ग्यारा वज़तर सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात्मेनों विज पर बारा विश्ट पर बारा विश्टाव में तक का समय है इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमुमन माना जाता है कि सूरि ग्रेहंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करनेसे भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूर्य ग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूर्य ग्राण है हाला कि भारत में सूर्य ग्राण का कोई असर नहीं होगा जो साचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूर्य ग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अबधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेन की स्थिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब इसकर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टा सटाल में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न् किन किन देशों में सूरिक रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरिय चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरिय का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरिय ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरिय ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है देश्ता से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ बारा जोंगे और ग्यारा वर्श्ता सटाव में तक कर समय इस वह रहेदा लेहर का लिखिए पाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पूर्ण छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाइस मिनट पर होगा सूरे ग्रेन का मध्य समे रात ग्यारा बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा, सूरे ग्रेंड की अवधी पांच खंटे दस मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ पर बारा में शुटके और ग्यारा वज़ता सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा क अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट नि इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण चाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्य सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा अमेरिका माक्सीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एइरपोर्ट पर चरटावनी जारी की गयी है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि सूर्य ग्रेन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूर्य ग्रेन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूर्य ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बारा में उसके और यारा विसकर सटाओं में तक का समय इस सब्सक्राइब रहें का लिखिए बाहा के देश अमोमन माना जाता है कि सुर्य suppression के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सुर्य ग्रेंड बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है अला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सर्गे आम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरिय चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरिय का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरिग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरिग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरिग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरिग्रहन होगा सूरिग्रहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरिग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बज्टर बाराग में उसके और ग्याराग में तक का समय इस समय रहेगा द्रहन का लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अबधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूर्य ग्रेन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्क पर बाराग में उसके जब के और ग्यारा वर्श्क शक्ताल में तक कर समय इस समय रहेदत रहता लिखी ये यह रहेद रहेदे, लिखी जाता है जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दारान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau report News 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किनकिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे आम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चाहा सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नों बज्टर बाराग में उसके और ग्यारा विश्टर सटाल में तक का समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्राइन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्राइन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरी ग्रहन का असर हो सकता है। वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देस हैं किनकिन देसों में इस सूरी ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में। इस दौरान सूरी चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूरी ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुभी जानते हैं कि आठ तारीकों 54 साल बाद उने आ रहा है सूरी ग्रहन और सूरी ग्रहन जब होता है तो सभी बता है कि जब रागु की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रहन होता है। जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, मैक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे। जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है। सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन। चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है। और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बारागी उसके और ग्यारा बश्कर 17 मिट तक कर समय इस समय रहेदा देहर का लिखिए बाहा के देशों में जो में तरद के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरेग्रेंड के बाद गंगा जलसे नहने को कहा जाता है ब्यूरय रिपॉर्ट न्यूज propagate कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरिय ग्रेंड की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसीलिए इस ग्रेंड का सु तक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में से तब के और ग्यारा वज़तर सताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के देशों में अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूस 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और की पूर्ण चाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून शूरे ग्रहन होगा सूरे ग्रहन की अफधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हला की सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्थिती बनती है सूमबर आज अपरेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियोरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है कि जिसा कि आप सुरी जानते के आट सारी को च़ूबं साल बाद प्रभावे कोने आज आ सूरी ग्रहंट की जब होता है तो सही करteदा है कि जब राहु की शामपूर द्रिष्टी तो शूरे नहीं को था जिन देशों में सूरेग्रेंट दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, मैक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरेग्रेंट को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंट के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरेग्रेंट की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दाशियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में उसके तके और ग्यारा वज़तर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा बहर का लिए बाहा के देशों मे लेकि कुछ दासियां है तो रासियों पर उसका असर जाता है जिसे की प्रश्चित आसी है और कुमरासी है इन ते दासियों पर इसका बेशियस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न्यूज पर नहीं होगा, जो साचारेों की माने तो कई राशीों पर इस सूर्य गरण का असर हो सकता है. वो ही दूसरी तरफ. भारत के जो दूसरे देस हैं किनकिन देसों में सूर्य गरण का असर होगा, जानिए इस रिपोर्ट में. इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है कि जैसा कि आप सुभी जानते हैं कि आख साथ तारीक को चंवण साल बाद जब भी होता है तो इसके शीव साक प्रारम हो जाता है करें यह होता कि सूतक में कोई एसा काम ना जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सीको जैसे देश शामिल है। से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्थितीब बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन राशियों पर भी इसका असर है देशता से पहले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सर्गे आम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफ़दी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है लिश्टा से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नोब ज़ते बारा गुशन दब के और ग्यारा वर्श्ट सटावन में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिखिए बा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 तो कई रासियों पर इस सूरीग्रहन का असर हो सकता है भारत के दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरीग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूनच्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है निस्ता से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बज़ पर बाराई में से तके और ग्यारा वज़ता सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए पाहा के देशों म कर देखने को कहा जाता है विरो रिपोर्ट न्यूज एटीन कल साल का पहला सूरिगरहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिगरहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिगरहन दिखने वाला है आई इस इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आस भी जानते हैं कि आठ तारी को चववन साल बाद होने आ रहा है सूरी ग्रेंड और सूरी ग्रेंड जब होता है तो सखीक मता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रेंड होता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, मैक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दार्षियों पर भी इसका असर है तिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा विश्कर 17 में तक का समय है इस सब्सक्राइब रहेगा लिखिए बाहा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यू इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा। बचकर 47 मिनट पर होगा। ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा। सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी। हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा। और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासनों के मुताबिक चहां सूर्य ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। की आफ तारिकों 54 साल बाद विणने आरा है घाया हो पी ओ आया हुदा है। और सूरि ग्रेंड ग्रेंड चब होता है की जब रागू की श्रंपुर्डरिष्टी करने फिर दोली हना है। जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है कि और पुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है तेसा से पर्लेंगे कि भारतिया परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में दोबस्त पर बाराग दियारा वर्चावन में तक कर समय इस रहें रहेंद रहता लिखी ये वाहा के देशों में रहेंगा फिनाल भा पर पर जो ही आखा और कि ईसका और खरूस भी हgrass कैस्ट पर्लेंगे को शास्त्रों के बाद घंगा जल से नाने को कहा जाता है ये व्र एटीन कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है दिश्टर से पहले एक समय जान लेंगी अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किन-किन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया टायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिये परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बसकर बाराइब में उसके और ग्यारा विश्टा सटावल में तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के देश अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और पुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से पर्ले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर सक्ताव में तका समय इस रहेगा जिए पाहा के देशों में रहेगा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अबदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक जहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है दिस्ता से परले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो विसकर बारा में उसके और ग्यारा विसकर 17 में तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिए बाहा के देशों में देगा पर कोई सुर्टत का ऐसे कोई परभाव नहीं है लेकि कुछ दासियाँ है अगर सूरिग्रेंट है तो रासियों पर उसका असर जाता है जिसे कि ब्रश्य दासिये है और कुम रासियें इसका बेशियेश असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है। उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे। जब पृत्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं। इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है। सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन। चेत्र नवरात से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमुमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला की भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुभी जानते है कि आठ तारिफ को चववन साल बाद होने या रहा है सूरी ग्रेहन और सूरी ग्रेहन जब होता है तो सभी होता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी स्कूरी पर होती है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विसकर बाराग में उसके और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा देहर का लिए बाहा के देशों म अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूरिय चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरिय का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पढ़ता है कि आफ सीहांने कि आरफ सारीक को करने जारा सूरी ग्रहन चब तो शोरी ग्रहन जब होताए कि जब म्हुत है कि जब राफू की स्रंपूर दृष्टि जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, मैक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है तरह से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में उसके और ग्यारा वज़तर 17 मिट तका समय इस समय रहेगा द्रहें का लिखिए बाहा के देशों में नहीं अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report News 18 इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समे रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते है कि आर्ट तारिकों चववन साल बाद कुने आ रहा है सूरी ग्रेन और सूरी ग्रेन जब होता है तो सभी होता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रेन होता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नौब इस पर बारा में से जब के और ग्यारा विश्टा सटावल में तक कर समय इस समय रहेगा देहन का लिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्ध समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूम्वर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा चववन साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि आठ तारिकों 54 साल बाद होने आ रहा है सूरी ग्रेन और सूरी ग्रेन जब होता है तो स्रहिक मता है कि जब रागु की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रेन होता है सूरी ग्रेन अस्तर अमा उश्वाता है जिन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कुल बंद रहेंगे जब प्रिद्वी सूरे और चूर्छों कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूर ग्रहण है हला कि भारत में इस सूरिग्राण का कुई असर नहीं होगा जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरी ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरी ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में दोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्यान में इस खगोलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ 24 का पहला सूर्य ग्रहन बहुत महत्तो पोने रहने वाला है भारते समय के अनुसार ये सूर्य ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर बाइस मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सुर्य ग्रहन की अवधी कुल पांच घंटे दस मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमध साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दौरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रैन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूम्वर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है प्रिथवी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रिथवी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रिथवी पर पड़ेगा सूरिग्राण एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरिग्राण दिखेगा ये ग्रेण 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरिग्राण का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरिग्राण होगा सूरिग्राण की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरग्रे ei दिखने वाला है उनमें केनिडा, अमेरिका, माक्सीको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरग्रेट को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवायत आयात और एर्पोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेटी नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है कि और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बारा में उसके और वियारा विसकर 17 में तक कर समय इस समय रहें रहता लिखी ये बाहा के देशों में नही अगरे पर इसका असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा ज से नहाने को कहा जाता है। पहर के दो बचकर बाइस मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा। तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चुआ रहा है और चौमद साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है। हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा। लेकिन जोतिशा चारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा। किन-किन देशों में सुर्य ग्रहन दिखने वाला है। देखे हमारी ये खास रेपोर्ट। इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी। और चंदर्मा की पून छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विसकर बाराई में उसके तक है और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक कर समय है इस रहेगा प्रहत का लिए बाहा के अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपॉर्ट प्रबहाव रहेगा पंडित पुनत आलोग हमारे साथ है मेनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोगसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमेनी से जानते हैं अप बज़ करके 22 मिनट रात्री से यह गरहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज़ करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंगलेंड के कुछ भाग जो आयरलेंड से जुड़े हुए हैं वहाँ पर यह दृष्टी गोचर होग यह पूर्ण सूर्गरहन है हालांकि भारत में इस सूर्गरहन का कोई असर नहीं होगा जो त्साचारयों की माने तो कई रासियों पर इस सूर्गरहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्गरहन का असर होगा जानि इस रिपोर्ट में इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सभी जानते है कि आठ तारिफ को चववन साल बाद होने या रहा है सूरी ग्रेंड और सूरी ग्रेंड जब होता है तो सभी बता है कि जब राहू की स्रंपुर द्रिष्टी पर होती है जिन देशों में सूरी ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराद से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है कि और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है तरह से पर्ले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराग में शुक्त कर दो और ज्यारा विश्क कर शुक्त कर समय इस समय रहे देहरतालिक कि यह बाहा के देश अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पूर्णे रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बच कर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से 2 पहर के 2 बच कर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बत तर अंटार्टिक, महसागर, आइसलेंट, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्णिय सुर्य ग्रहन बिल्कुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चुआ रहा है और चौमद साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर ज़रूर होगा किन-किन देशों में सुर्य ग्रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सुर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंद्रमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्भुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पून सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रैन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहा सूरिग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रेंट दिखने वाला है उनमें कैनिडा, Aμεरिका, माक्सिकو जैसे देश शामिल है Aμεरिका में दो सूरिग्रेंट को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवायात आयात और एइरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है तेस्ता से पर्ले समय जान लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नोब ज़स्टर बारा में चुछ अब कर समय है इस तो यह रहेगा द्रहें का लिखिए बाहा के देशों में नहीं है तो यह अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न दो बच कर बारह मिनट से रात के दो बच कर बाईसी मिनट तक रहने वाला साल के पहले सुरेग्रहन का बिहार में भी असर नहीं होगा। पंडित पुनत अलोख हमारे साथ है मेनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सुरेग्रहन का कितना असर होगा। यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा? क्योंकि लोगसवा का चुनआउं भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाउं को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभावत करेगा? हमेनी से जानते हैं. अपन्ति जी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने हो रहा है और एक बज करके तईस मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्य के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंग्लेंड के कुछ भाग जो आयरलेंड से जुड़े हुए हैं वहां पर यह द्रिश्टी गोचर होगा एवं पश्यमी रसिया में इन ही भूभागों पर इस सूरिग्रहन का असर होता है कल साल का पहला सूरिग्रहन है और 54 साल बाद यह पूर्ण सूरिग्रहन है हलां कि भारत में सूरिग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेंड की अफ़दी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा बश्कर सटाल में तक कर समय इस समय रहेदा रहता लिखिए बाहा के देशों तक को सब्सक्राइब कर दोराण सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दारां सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रैन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बेरो रिपोर्ट न्यूस एटीन जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ 24 का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पोने सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्से में ये पोने सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चुआ रहा है और चौमद साल के बाद पोने सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन चोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उन में कैनिडा अमेरिका माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सोमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंड के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंड के दोरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट निउस 18 तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सूरे ग्रेहन का बिहार में भी असर नहीं होगा सूरे ग्रेहन को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनित आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्रान साल का पहला सूरे ग्रेहन है आज सूरे ग्रेहन अमेरिका इंग्लैंड एउरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरी ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनत अलोख हमारे साथ है मेंनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरी ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर तो चुनाओं को क्या ये सूर्य ग्रहन प्रभाबत करेगा हमेनी से जानते हैं अपनी जी साल का पहला सूर्य ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है साल का पहला सूर्य ग्रहन है और भारत भूमी पर इसकी द्रिख नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंग्लैंड के कुछ भाग जो आईरलेंड से जुड़े हुए हैं वहाँ पर यह द्रिख गोचर होगा एवं पश्यमी रसिया में इन ही भूभागों पर इस सूर्य ग्रहन का असर होता है कल साल का पहला सूर्य ग्रहन है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूर्य ग्रहन है भाला की भारत में इस सूर्य ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओ की माने तो कई रासियों पर इस सूर्य ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेन होगा सूरे ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिसा कि आप सुरी जानते हैं कि आठ तारिक को चववन साल बाद होने आ रहा है सूरी ग्रेन और सूरी ग्रेन जब होता है तो सभी होता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रेन होता है जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है, हवाई यातायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों वज पर बारा में उसके और वियारा वज पर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के देशों में फिलाल भारति पर पर कोई सूर्य तक का ऐसा कोई करवाव नहीं है लेकि कुछ दासियां है जिसकी प्रश्चित आसी है पर इसका वेशिएस असर रहेगा देखने को मिले अमूमन माना जाता है कि सूर्य ग्रहन के दौरां सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरां सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शाष्ट्रों में सूर्य ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report, News 18 जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ 24 का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पोने सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पोने सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमद साल के बाद पोने सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सुर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगोल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्बुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बारा में उसके और वियारा विसकर सचाल में तक कर समय इस रहेगा प्रहता लिखिए बाहा के देशों में फिलाल भारत पर कोई सूर्टत का ऐसा कोई तबाव नहीं है लेकि कुछ रासियां है अगर सूरे ग्रहन है तो रास्टों पर उसका असर जायता है जिसे की प्रश्टी रासी है करक्रासी है और कुमरासी है इन ती रास्टों पर इसका विसके असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सुरेग रहन का बेहार में भी असर नहीं होगा जोतिशाचारियों की बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सुरेग रहन को लेकर जोतिशाचारियों की पढ़ने पुनित आलोग से बात की पढ़ना समवादा था विनीता मिश्राण साल का पहला सुरेग रहन है आज सुरेग रहन अमेरिका इंग्लाइंड एउरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सुरेग रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है मेंनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सुरेग रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोगसवा का चुनाओं भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओं को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत כरेगा हमे नहीं से जानते है अपंडी जी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा हaiser क्या आज लगने जा रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका, पूरे योरोप और इंग्लेंड के कुछ भाग जो आईरलेंड से जुड़े हुए हैं वहाँ पर यह द्रिस्टी गोचर होगा एवं पश्यमी रसिया में इन ही भूभागों पर इस सूरी गरहन का असर होता है भारत के जो दूसरे देश है किनकिन देशों में इस सूरी गरहन का असर होगा जानिये इस रिपोर्ट में इस दौरान सूरी चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरी का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरी गरहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनिडा अमेरिका मैक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई या तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेहन की स्तिती बनती है सोमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेहन चेत्र नवराद से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है देश्ता से पहले एक समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बाराई में से जटके और ज्यारा विसकर सचाओं में तक कर समय है इस समय रहता लिखिए बाहा के देशों में देगा अमूमन माना जाता है कि सूर्ख्र ne SER Mainा के दाउरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए दोरान सीधे सूर्खrak देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्ख्रेंक्र के बाद गंगा जल्से नाने को कहा जाता है बिर्ऊ रिपोर्ट News 18 जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ 24 का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तोपोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बच कर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से 2 पहर के 2 बच कर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सूर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सूर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सूर्य ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमद साल के बाद पूर्ण सूर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक ग्रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्ध समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन जेतर नवराच से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सूर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड अमेरिका दक्षन प्रिशांत महासागर उत्तर अंटार् तो साल का पहला सूर्य ग्रहन लखनी चौँआ रहा है और चौमद साल के बाद पूर्ण सूर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दौरान सूरे चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूरे का प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है चववन साल बाद अदबुद सूरे ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात नौ बचकर बारा मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात दो बचकर बाईस मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हलाकि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विसकर बाराई में उसके तक है और ग्यारा विसकर सक्ताव में तक का समय है इस रवें रहेगा प्रहें का लिए बाह अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरी ग्रहन को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनीद आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्रार साल का पहला सूरी ग्रहन है आज सूरी ग्रहन अमेरिका इंग्लैंड यूरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरी ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है में नहीं से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरी ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा, क्योंकि लोगसवा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को किया ये सूरे ग्रहन प्रभावत करेगा हमेनी से जानते हैं अपनी ची साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है? साल का पहला सूरे ग्रहन है और भारत भूमी पर इसकी दिख नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंगलेंड के कुछ भाग ज इस सूरे ग्रहन का असर होता हैं कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है भाला कि भारत में इस सूरिग्राण का कोई असर नहीं होगा जो सचारेओं की माने तो कई रासियों पर इस सूरिग्राण का असर हो सकता है वही दूसरी तरह, भारत के जो दूसरे देस है किन किन देसों में इस सूरे ग्रहन का असर होगा, जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 घंटे 10 मिनट की होगी हला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि सूर्य ग्रेन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूर्य ग्रेन की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूर्य ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परमपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नो बज़तर बारा में उसके तब के और ग्यारा वज़तर सताओं में तक कर समय इस समय रहें रहता लिए बाहा के देशों म अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपॉर्ट न अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है आईएस रिपोर्ट के सर्गे आम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाईया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और पुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है तो से पर्लें पर शुद्ट का ऐसा कोई फ़वाओ नहीं है लेकि कुछ रासियां है तो राश्यों पर असर जाए जिसे की ब्रश्य दासिये पर इसका असर रहेगा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट पूर्ण सुर्य ग्रहन के अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट के होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड अमेरिका दक्षन प्रिशांत महासागर उत्तर अंटार्टिक महासागर आइसलेंड पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सुर्य ग्रहन बिल्कुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमद साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन चौतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुर्य ग्रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सुर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सुर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सुर्य ग्रैन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सुर्य ग्रैन दिखेगा ये ग्रैन 8 अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सुर्य ग्रैन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सुर्य ग्रैन होगा सुर्य ग्रैन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सुर्य ग्रैन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रैन का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासनों के मताबिक चहां सुर्य ग्रैन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबार आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात मेनों बज़ते बारा में से अज़ते और ग्यारा वज़ते सक्ताव में तक कर समय इस रहेगा द्रहें का लिखिए बाहा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 प्रभाव रहेगा सरिय ग्रहन चेशा die अधिशनी रहा है अधिशा कि पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ग्रहन दिख रहा है? पश्यमी रसिया में इन ही भूभागों पर इस सूरे ग्रहन का असर होता है। इस दोरान सूरे चंदरमा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। इस सूरे ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा। भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी। शासलों के मुताबिक चहां सूरे ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। जैसा कि आप सुभी जानते हैं कि आठ तारिकों 54 साल बाद हुने आ रहा है सूरी ग्रहन और सूरी ग्रहन जब होता है तो सभी बता है कि जब राहू की स्रमपुर द्रिष्टी सूरी पर होती है तो सूरी ग्रहन होता है। जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है। अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है। हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है। अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे। जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं, इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है। सुमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन। चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है। अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए। शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है। बिरो रिपोर्ट न्यूस एटीन इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेंड होगा सूर्य ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है प्रिश्टा से पहले अब समय जाल लेंगे कि भारतिये परंपरा के दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 दोतिश में सूरे ग्रेहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लेकिन विज्यान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साल 24 का पहला सूरे ग्रेहन बहुत महत्तो पोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सूरे ग्रेहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर बाइस मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सुर्य ग्रहन की अवधी कुल पांच घंटे दस मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लगनी चौआ रहा है और चौमध साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चाहा सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है तेस्ता से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के रुषार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बाराग में उसके और ग्यारा में तका समय है इस रहेगा प्रहें का लिखिए बाहा के देशों में नहीं है तकि कुछ रासिया है अगर सूरे ग्रेंड है तो रास्टों पर उसका असर जाता है जिसे कि प्रश्चित रासिय है करक्रासिय है और कुमरासिय है इन ते रासियों पर इसका विश्यस असर रहेगा देखने को बिले अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 बियो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्राण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूरिग्राण है प्रिथवी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश प्रिथवी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण छाया प्रिथवी पर पड़ेगा सूरिग्राण एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूरिग्राण दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरिग्राण का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरिग्राण होगा सूरिग्राण की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरीग्रेंट का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंट का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरीग्रेंट लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाया तयात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है कि और कुछ रासिया है जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगी कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बारा में उसके और वियारा विसकर 17 में तक का समय इस समय रहेज़त रहता लिखिए बाहा के देशों में अगाए बाहा करने से बचना चाहिए ग्रेट के दौरान सीधे सूर्य को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूर्य ग्रेट के बाद गंगा जलसे नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 कल साल का पहला सूरिग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरिग्रहन होने वाला है आला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूर्य ग्रहन दिखने वाला है, आई इस रिपोर्ट के सरके हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा, सूर्य ग्रहन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूरे ग्रेंड की अवदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सुतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जैसा कि आप सुभी जानते कि 8 तारिकों 54 साल बाद होने जा रहा है सूरे ग्रेंड और सूरे ग्रेंड जब होता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तिती बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दासियों पर भी इसका असर है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 दोतिश में सूरे ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लेकिन विज्यान में इस खगूलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ 24 का पहला सूरे ग्रहन बहुत महत्तो पूर्णे रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सूरे ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा अमरिका के हिसाब से दो पहर के 2 बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्णे सूरे ग्रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सूरे ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्णे सूरे ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सूरे ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमध साल के बाद पूर्णे सूरे ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अदबुद सूर्य ग्रेन दिखेगा ये ग्रेन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रेन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रेन होगा सूर्य ग्रेन की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रेन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूर्य ग्रेन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूर्य ग्रेन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूर्य ग्रेन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेन की स्तिती बंती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेहन चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है देश्टा से परले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दूसार जो ही यहां पर रात में नों बश्कर बारा में उसके और ग्यारा में तका समय इस रहेगा प्रहता लिखी ये पाहा के देशों में नहीं है लग अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सुरेग रहन का बेहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चारियों की बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरी ग्रहन को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनित आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्राण साल का पहला सूरी ग्रहन है आज सूरी ग्रहन अमेरिका, इंग्लाइंड, इरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरी ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है मेंनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरी ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमें नहीं से जानते हैं अपंडी जी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है। अपंडी जी साल का पहला सूरे ग्रहन है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरे ग्रहन है। इस दौरान सूरे चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है। चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा। सूरे ग्रेंड एक खगॉल ये घटना है। जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अ चाहां सूरे ग्रेंड लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है। शूर ग्रेंड लकाप तारिकार 45 साल बाद है अः रहा है कि सूरी ग्रेंड और शुरी ग्रेंड जब होता है तो सपने इलसितु हैं। सूर्ष मांत यह होता कि सूर्ष में कोई ऐसा काम लग करें जो कि 15 दिन से सात्री परंपरा से अलगू और सास्ते भी दूसरी तो इस आई विशेश ढखने रखें जिन देशों में सूरे ग्रैन डिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माकसीको जैसे देश शामिल है और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन रासियों पर भी इसका असर है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दारान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दारान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्टन्यूज़ 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है आये इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं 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 अमेरिका में ग्रहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और ग्रहन के दोरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन जोतिश में सूरे ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगोलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ 2024 का पहला सूरे ग्रहन बहुत महत्तोपोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सूरे ग्रहन आज रात में नौ बचकर बारह मिनट पर शुरू होगा और रात दो बचकर बाइस मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर बाइस मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सूर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्से में ये पूर्ण सूर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सूर्य ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमध साल के बाद पूर्ण सूर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक ग्रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाष पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है आप पर जानते हैं आठस साल बाद सूरि क्रहन और सूरे ग्रेंड प्रवारत में मता है पर इसके सथे लिए कोई आसा काम नहीं करें जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई यातायात और एरपोर्ट पर छेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा चववन साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विश्टर बारा में उसके और वियारा विश्टर सक्ताव में तक का समय है इस समय रहेगा प्रहन का लिखिए बा अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सुरिग रहन का बिहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चारियों की बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सुरिग रहन को लेकर जोतिशा चारियों की पढ़ने पुनित आलोग से बात की पढ़ना समवादा था विनीता मिश्रान साल का पहला सुरिग रहन है आज सुरिग रहन अमेरिका, इंग्लैंड, एउरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सुरिग रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है, में नहीं से जानते हैं कि आखिर भारत में सुरिग रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमें नहीं से जानते हैं अपन्डी जी साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है? अपन्डी जी साल का पहला सूरे ग्रहन है और चोवन साल बाद ये पूर्ण सूरे ग्रहन है जानिये इस रिपोर्ट में इस दोरान सूरे चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूरे का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सुमवर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जिन राशियों पर भी इसका असर है देशतर से पहले पर समय जाल लेंगे कि भारतिये परंपरा की दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दोरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है Bureau Report NEWS 18 कल साल का पहला सूरे ग्रहन होने जा रहा है 54 साल बाद पूर सूरे ग्रहन होने वाला है अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो त्शाचारियों के मताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन-किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन आठ अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरिग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरिग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरिग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूर्य और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूर्य ग्रेहन की स्तितीब बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रेहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूर्य ग्रेहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रेहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्षियों पर भी इसका असर है दिस्ता से पर्ले एक समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर रात में नों विसकर बारा में उसके और वियारा विसकर 17 में तक कर समय है इस वह रहता लेहर का लिखी ये पाहा के देशों म देखने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज एटीन जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगुलिय घटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साथ 24 का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पोने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पोने सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंट, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पोने सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमद साल के बाद पोने सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पढ़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मद्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अफदी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है कि यह सब आफ जानते हैं कि आठ तारीtv को छॉवन साल बाद पूने आ पर होता है कि इसके फिर एक ही 12 गिता पहले शूत में को कुई ऐसा काम ना करें व कि करनल इस साथ लिए परंपरा से अलगू और सास्ते दूसरी को जिसका ही विसेश धान रखें इसुत जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल हैं अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लिकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रेंड की स्तिती बनती है सुमबर आठ अप्रैल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रेंड चेत्र नवराच से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ राशिया है जे दास्यों पर भी इसका असर है दिश्टा से पहले अब समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपोर्ट न्यूज 18 तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सूरे क्रहन का बिहार में भी असर नहीं होगा जोतिशा चाहरीओं के बाने तो कोई खास असर इसे लेकर पढ़ने वाला नहीं है सूरे क्रहन को लेकर जोतिशा चाहरे पंडित पुनीद आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्रार साल का पहला सूरे ग्रहन है आज सूरे ग्रहन अमेरिका इंगलैंड यूरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनित आलोग हमारे साथ है में नहीं से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोगसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूरे ग्रहन प्रभाबत करेगा हमें नहीं से जानते हैं अपनी ची साल का पहला सूरे ग्रहन कहा जा रहा है कि आज लगने जा रहा है तो भारत में क्या ये ग्रहन दिख रहा है? साल का पहला सूरे ग्रहन है और भारत भूमी पर इसकी दिख नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्यो के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंगलेंड के कुछ भाग ज इस सूरी ग्रहन का असर होता है कि कल साल का पहला सूरी ग्रहन है और 54 साल बाद यह पूर्ण सूरी ग्रहन है हालां कि भारत में सूरी ग्रहन का कोई असर नहीं होगा जो सचारे की माने तो कई रासियों पर इस सूरी ग्रहन का असर हो सकता है वही दूसरी तरफ भारत के जो इस दोरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है। जब पृत्वी सूर्य चंदर्मा एक सीधी रहा में होते हैं। इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है। तब पूर्य सूर्य ग्रहन की स्थिती बनती है। सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूर्य ग्रहन लगेगा। 54 साल बाद लग रहा है पूर्य सूर्य ग्रहन। चेतर नवरात से कुछ घंटे पहले लगेगा सूर्य ग्रहन। मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूर्य ग्रहन लगने जा रहा है। और कुछ रासियां है जिन दास्यों पर भी इसका असर है तिस पर प्रभाव नहीं है लिकिन कुछ रासियां है तो राज्टों पर आसर जायता है जिसकी प्रश्चितासी है और कुमरासी है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन दिखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सर्गे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदर्मा प्रित्वी के बीच ऐसी स्थिती बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश प्रित्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूर्ण च्छाया प्रित्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रहन एक खगॉल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेहन दिखेगा ये ग्रेहन 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेहन का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेहन होगा सूरे ग्रेहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरी ग्रेहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रेहन दिखने वाला है उन में कैनेडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रेहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेहन के दोरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेहन की स्तितीब बनती है चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है अमूमन माना जाता है कि सूरे ग्रहन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रहन के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नाने को कहा जाता है बिरो रिपोर्ट न्यूज 18 दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सूर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 घंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सूर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्से में ये पूर्ण सूर्य ग्रहन बिलकुल साफ साफ नसर आएगा तो साल का पहला सूर्य ग्रहन लखनी चौआ रहा है और चौमद साल के बाद पूर्ण सूर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक ग्रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रेन एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक चहां सूरे ग्रेंड लगता है वही पर इसका प्रभाव भी पड़ता है कि इसके आसः जुह जानते हैं कि आठ तारीको 54 साल बाद भाद उने आ जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल हैं। जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला हैं। जिन देशों में सूरे ग्रेंड के दोरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए। ग्रेंड के दोरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए। शास्त्रों में सूरे ग्रेंड के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है। ब्योर रिपोर्ट न्यूस एटीन। सूरे ग्रेंड को लेकर जोते शाच्वारे पंडित पुनित आलोग से बात की पटना समवादा था विनीता मिश्राण। साल का पहला सूरे ग्रेहन है आज। सूरे ग्रेहन अमेरिका इंग्लैंड यूरोप में देखा जाएगा। लेकिन भारत में सूरे ग्रेहन का क्या प्रभाव रहेगा। पंडित पुनत अलोख हमारे साथ है मेंनी से जानते हैं कि आखिर भारत में सूर्य ग्रहन का कितना असर होगा यहां के रहने वाले लोगों पर कितना असर होगा क्योंकि लोकसभा का चुनाओ भी है और ऐसे में अगर देखा जाए तो चुनाओ को क्या ये सूर्य ग्रहन प्र करके 22 मिनट रात्री से यह गरहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्य के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंगलेंड के कुछ भाग जो आयरलेंड से जुड़े हुए हैं वहां पर यह द्रिश्टी गोचर होगा एबं पहला सूर्च गठाण है और 54 साल बाद ये पूर्ण सूर्च गठाण है हलाकि भारत में यhrण का कोई असर नहीं होगा जो त्साचारियों की माने तो कई राषियों पर इस सूर्च गठाण का असर हो सकता है वही दूसरी तरब भारत के जो दूसरे देश है किन-किन देसो इस सूर्य ग्रहन का असर होगा जानिए इस रिपोर्ट में करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अद्वुद सूर्य ग्रहन दिखेगा ये ग्रहन आठ अप्रेल को रात 9 बच कर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बच कर 22 मिनट पर होगा इस सूर्य ग्रहन का मध्य समय रात 11 बच कर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूर्य ग्रहन होगा सूर्य ग्रहन की अवदी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूर्य ग्रहन का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रहन का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चहां सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरी ग्रहन दिखने वाला है उन में कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरी ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वजह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेतर नवराज से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासियां है जिन रासियों पर भी इसका असर है रिष्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विस्टर बाराग में उसके और वियारा विस्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा रहताल कि ये बाहा के देश अमूमन माना जाता है कि सूरेग्रेंट के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रेंट के दौरान सीधे सूरे को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरेग्रेंट के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है विरो रिपॉर्ट न अलाकि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जो तुशाचारियों के मुताबिक राशियों पर इसका असर होगा किन किन देशों में सूरिक ग्रहन देखने वाला है आई इस रिपोर्ट के सरगे हम आपको दिखाते हैं इस दोरान सूर्य चंदरमा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदरमा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदरमा की पून च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूरे ग्रेंड एक खगौल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रेल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 खंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसलिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोस की तरह ही होगी शासलों के मुताबिक चाहा सूरी ग्रहन लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है ये सासलों के मुता हैं जिन देशों में सूरे ग्रहन दिखने वाला है उनमें कैनड़ा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रहन को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रहन के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब पृत्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से पृत्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर सूरे ग्रहन की स्तितीब बनती है सूमबर 8 अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रहन लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर सूरे ग्रहन चेत्र नवराच से कुछ घंटे पहले लगेगा सूरे ग्रहन मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रहन लगने जा रहा है और कुछ रासिया है जिन दार्शियों पर भी इसका असर है तो पर पर समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर डात्मेनों विज्टर बारागे शुट रखे और ग्यारा विश्टर सक्ताव में तक कर समय इस समय रहेगा लिखिए बाहा के देशों म रहेगा देखे को बिले जोतिश में सुर्य ग्रहन से जुड़ी कई मानियत आये हैं लिकिन विज्ञान में इस खगूली अगटना को लेकर हमेशा से उत्साह रहता है साल 24 का पहला सुर्य ग्रहन बहुत महत्तो पूने रहने वाला है भारतिय समय के अनुसार ये सुर्य ग्रहन आज रात में 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू होगा और रात 2 बचकर 22 मिनट पर खात्म होगा अमेरिका के हिसाब से दो पहर के दो बचकर 22 मिनट पर ये ग्रहन शुरू होगा बताया जा रहा है कि इस पूर्ण सुर्य ग्रहन की अवधी कुल 5 गंटे 10 मिनट की होगी वैसे तो इस सुर्य ग्रहन को ग्रीन लैंड, अमेरिका, दक्षन प्रिशांत, महासागर, उत्तर अंटार्टिक, महासागर, आइसलेंड, पॉलिस नेलिया समेत कई देशों में देखा जा सकेगा लेकिन अमेरिका के उत्तरी हिस्सी में ये पूर्ण सुर्य ग्रहन बिलकुल साफ-साफ नसर आएगा तो साल का पहला सुर्य ग्रहन लगनी चौँआ रहा है और 54 साल के बाद पूर्ण सुर्य ग्रहन होने वाला है हाला कि भारत में इसका असर देखने को नहीं मिलेगा लेकिन जोतिशा चारियों के मुथाबिक राशियों पर इसका असर जरूर होगा किन-किन देशों में सुरिक रहन दिखने वाला है देखे हमारी ये खास रेपोर्ट इस दौरान सूर्य चंदर्मा पृत्वी के बीच ऐसी स्थिति बन रही है चंदर्मा पूरी तरह से सूर्य का प्रकाश पृत्वी पर जाने से रोकेगी और चंदर्मा की पूण च्छाया पृत्वी पर पड़ेगा सूर्य ग्रैन एक खगोल ये घटना है जोतिश के हिसाब से हर शक्स के लिए प्रभावित करने वाला माना जाता है 54 साल बाद अधबुद सूरे ग्रेंड दिखेगा ये ग्रेंड 8 अप्रैल को रात 9 बचकर 12 मिनट पर शुरू हो जाएगा इसका समापन रात 2 बचकर 22 मिनट पर होगा इस सूरे ग्रेंड का मध्य समय रात 11 बचकर 47 मिनट पर होगा ये पूर्ण सूरे ग्रेंड होगा सूरे ग्रेंड की अवधी 5 गंटे 10 मिनट की होगी हाला कि सबसे बड़ी बात ये है कि सूरे ग्रेंड का असर भारत में देखने को नहीं मिलेगा और इसी लिए इस ग्रेंड का सूतक काल नहीं माना जाएगा भारत में दिन चर्या रोज की तरह ही होगी शासलों के मताबिक जहां सूरे ग्रेंड लगता है वहीं पर इसका प्रभाव भी पड़ता है जिन देशों में सूरे ग्रेंड दिखने वाला है उनमें कैनिडा, अमेरिका, माक्सिको जैसे देश शामिल है अमेरिका में तो सूरे ग्रेंड को लेकर अलर्ट भी जारी किया गया है हवाई आतायात और एरपोर्ट पर चेतावनी जारी की गई है अमेरिका में ग्रेंड के दौरान स्कूल बंद रहेंगे जब प्रित्वी, सूरे और चंद्रमा एक सीधी रेखा में होते हैं इसकी वज़ह से प्रित्वी के एक भाग पर पूरी तरह से अंधेरा चा जाता है तब पूर्ण सूरे ग्रेंड की स्थिती बनती है सूमबर आठ अप्रेल को साल का पहला सूरे ग्रेंड लगेगा 54 साल बाद लग रहा है पूर्ण सूरे ग्रेंड चेत्र नवराज से कुछ गंटे पहले लगेगा सूरे ग्रेंड मीन राशी रेवती नक्षत्र में सूरे ग्रेंड लगने जा रहा है और कुछ रासिया हैं जिन दास्यों पर भी इसका असर है देश्टा से पर्ले समय जाल लेंगे कि भारतिय परंपरा के दुशार जो ही यहां पर ग्रात में नोब बाराई में उसके और ग्यारा में तक समय इस रहेगा द्रहन का लिखिए बाहा के देशों में फिनाल भारत पर क्यbright कोई कवाओ को नहीं है जाकि कुछ रासिया है उर्जिए पर घ्रकरासी है जिसा की प्रषट आसिये लेजित बार इसका रहेगा ये सुरी ग्रैन के दौरान सोना नहीं चाहिए और यात्रा करने से भी बचना चाहिए ग्रैन के दौरान सीधे सू र को देखने से बचना चाहिए शास्त्रों में सूरे ग्रहन के बाद गंगा जल से नहाने को कहा जाता है बियो रिपॉर्ट न्यूज एटीन तो आज रात 9 बच कर 12 मिनट से रात के 2 बच कर 22 मिनट तक रहने वाला साल के पहले सूरे ग्रहन का बिहार में भी असर नहीं होगा साल का पहला सूरे ग्रहन है आज सूरे ग्रहन अमेरिका इंग्लैंड एउरोप में देखा जाएगा लेकिन भारत में सूरे ग्रहन का क्या प्रभाव रहेगा पंडित पुनत आलोख हमारे साथ हैं में नहीं से जानते हैं कि आखिर भारत में सूरे ग्रहन का कितना असर होगा तो भारत में क्या ग्रहन दिख रहा है और भारत भूमी पर इसकी द्रिष्ट नहीं होना है नौ बज करके 22 मिनट रातरी से यह ग्रहन काल प्रारंब हो रहा है और एक बज करके 23 मिनट पर समाप्त हो रहा है यह विश्य के पश्यमी अमेरिका पूरे योरोप और इंगलेंड क कुछ भाग जो आयरलेंड से जुड़े हुए हैं वहाँ पर यह द्रिष्टी गोचर होगा एवं पश्यमी रसिया में इन ही भूभागों पर इस सूरी ग्रहन का असर होता है